बिहार की राजनीति से कल एक बड़ी खबर आई जब Nitish Kumar ने यह ऐलान किया कि जो 2025 का चुनाव होगा वो तेजस्वी यादव यानी RJD के नेता हैं, उनके नेतृत्व में लड़ा जाएगा। हमारे साथ हैं RCP Singh, Nitish Kumar के सालों तक सहयोगी रहे और पूर्व केंद्रीय मंत्री। सर, Nitish Kumar के इस ऐलान को आप कैसे देखते हैं और JDU का भविष्य अब आप क्या देखते हैं?
देखिए, बिहार के लिए बहुत ही दुखद न्यूज है। इसलिए दुखद न्यूज है कि लोकतंत्र की खासियत क्या होती है कि जो भी व्यक्ति राजनीति में है वो किसी भी पद को प्राप्त कर सकता है, चाहे मुख्यमंत्री का पद हो या प्रधानमंत्री का पद हो। लेकिन यहां देखिए, एक नेता हैं, जनता दल यू के नेता हैं, और किसको मुख्यमंत्री की कुर्सी थमा रहे हैं? RJD के नेता को। तो क्या ये अच्छा है बिहार के लिए? बिहार के लिए बहुत ही दुखद है। और जनता दल यू तो समाप्त हो चुका जी, उसका तो वजूद ही खत्म हो गया। ये खुद ही अभी इन लोगों ने घोषणा किया था कि बिहार में 70 लाख सदस्य बनाए गए हैं। तो नीतीश बाबू को इन 70 लाख बिहारी कार्यकर्ताओं में जो जनता दल यू के समर्थक हैं, किसी में मुख्यमंत्री बनने का मेरिट नहीं है क्या? ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है कि नीतीश बाबू को अपने पर भरोसा नहीं रह गया, बिहार के लोगों पर भरोसा नहीं रह गया, जनता दल यू के कार्यकर्ताओं पर भरोसा नहीं रह गया। तो जिसका अपने ऊपर भरोसा नहीं रह गया जी, अपने कार्यकर्ताओं पर नहीं भरोसा रह गया, तो जिसको ही भरोसा दिला रहे हैं कि 2025 में आप मुख्यमंत्री बनिएगा, उसको कितना भरोसा होगा?
JDU का भविष्य आप नहीं देखते हैं इस ऐलान के बाद, क्या भविष्य देखते
देखिए, अब भविष्य कहाँ बचा? मैंने बताया ना कि कोई भी राजनीतिक दल राजनीति क्यों करता है? वो करता है कि हमारी कोई नीति है, हमारा कोई कार्यक्रम है, जब हम सत्ता में आएंगे तो उसको लागू करेंगे। तो सत्ता के शीर्ष पर अगर जनता दल यू का नेतृत्व नहीं होगा बिहार में, तो फिर उनका कार्यक्रम कौन लागू करेगा? तो वो तो पार्टी समाप्त हो गई। नीतीश बाबू ने खुद अपने हाथ से, अपने वचन से समाप्त कर दिया।
हैं? उपेंद्र कुशवाहा हैं JDU के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा कि ये तो आत्मघाती होगा, मौत जैसा होगा पार्टी के लिए। तो पार्टी के अंदर आपको लगता है कि अब अलग-अलग स्वर सुनाई देने लगे?
सुनिए सुनिए, देखिए, ये तो जाने वो कि उनको क्या कह करके पार्टी में लाए थे, ये तो वो जाने या जो लाए थे। लेकिन देखिए, मैं इस बात से तो मैं भाई आज मैं बड़ा सुकून क्यों महसूस कर रहा हूं कि नीतीश बाबू ने सिर्फ बिहार की जनता के साथ विश्वासघात नहीं किया है, हमारे ऐसे साथियों के साथ विश्वासघात नहीं किया है, बल्कि वो जिस किसी को कोई अगर वायदा करते हैं और कोई उनके भरोसे में आएगा तो उसके साथ विश्वासघात हो गई।
tejashwiyadav nitishkumar के इस बयान पर भरोसा करें कि नहीं करें?
ये तेजस्वी जी जाने, लेकिन मेरा तो सलाह होगा <laughs> कि भरोसा करने के पहले जरा और लोगों से राय ले लीजिए।
आपको क्या लगता है कि ये, इसलिए मैं ये सवाल पूछ रहा हूँ क्योंकि पिछले पाँच छः सालों में Nitish Kumar ने दो तीन बार अपना पाला बदला है, तो 2025 तक ये स्टैंड अब यही रहेगा? ये सवाल बार बार चूंकि उठेगा।
देखिए, आपने जिस सवाल का किया बहुत गंभीर सवाल है। देखिए, राजनीति में क्रेडिबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। आखिर काहे लोग आज राजनीति को गंदा कहते हैं, काहे नेताओं पर विश्वास उठता है लोगों का? इसी प्रकार की हरकतों से। इससे बहुत नुकसान हुआ है भारतीय राजनीति को। अब बिहार की राजनीति को तो बेहद नुकसान हुआ है। अब बताइए, इनका नाम लेते ही जी बिहार में लोग क्या कहता है? पलटू। आपको मैं बता दूं, मैं एक जगह गया था, वहां के गांव के लोगों ने कहा कि सर हम लोग को बगल के गांव वाला कहता है पलटू। तो हमने कहा तुम लोग पलटू नहीं हो, तुम लोग पटेलियन हो, तुम लोग पटेल साहब विश्वास करते हो सरदार पटेल में। सोचिए जरा साहब, एक व्यक्ति गलती करे, पूरा का पूरा समाज, पूरा का पूरा का प्रदेश एक चस्पा पा गया पलटू का।
तेजस्वी यादव एक यंग लीडर हैं, उनको अगर आगे बढ़ाते हैं Nitish Kumar तो इसमें क्या खराबी है?
हम कहाँ कह रहे हैं, लेकिन बिहार में क्या वही एक है क्या? बिहार की आबादी बारह करोड़ है, इनकी पार्टी में खुद सत्तर लाख कार्य करता है। तो लोकतंत्र में तो कोई परीक्षा देता है, परीक्षा तो होती नहीं है कि कंपटीशन हुआ। ये तो भाई आप जिस प्रकार का अवसर जिसको मिला, नीतीश बाबू का अवसर मिला तब ना वो मुख्यमंत्री बने, वशिष्ठ बाबू को अवसर मिलता वो भी मुख्यमंत्री बनते, विजेंद्र यादव को अवसर मिलता वो भी मुख्यमंत्री बनते। ये तो अवसर की बात है। तो आप जिसको अवसर दीजिएगा, हम ही कहाँ कह रहे हैं कि वो उनमें क्षमता, बहुत सारे बिहार में, बिहार में बहुत सारे लोग हैं जिसमें क्षमता है, तो अवसर की बात होती है।
एक आखिरी सवाल शराबबंदी पर मैं पूछूंगा, क्योंकि छपरा से खबर आ रही है कि वहां पर भी फिर से जो कई लोगों की मौतें हुई हैं, दस के आसपास लोगों की मौतें हुई हैं। क्या आपको लगता है कि शराबबंदी फेल है, Nitish Kumar को इसको वापस लेना चाहिए?
देखिए, पूरी तरह से फेल हैं और इसके लिए व्यक्तिगत रूप से, मैं व्यक्तिगत बोल रहा हूं और जिम्मेवारी के साथ बोल रहा हूं, नीतीश बाबू जिम्मेवार हैं। मैं दो हज़ार बीस से उनको सलाह देते आ रहा हूं कि बिहार में शराबबंदी फेल है, कंप्लीटली फेल है, तुरंत वापस लीजिए। लेकिन वो जिद वाले आदमी है। जरा आप सोचिए साहब, कितने लोगों की मौत हो गई और प्रतिवर्ष बीस से पच्चीस हजार करोड़ का नुकसान हो रहा है। अब जरा सोचिए, बिहार ऐसे प्रदेश को नीतीश बाबू बताएं कि सत्रह वर्षों में क्या उन्होंने नए संसाधन वहां इकट्ठा किए हैं। बिहार की सड़कें खराब है, सब बिल्डिंग बेकार हो चुकी है, शराब बंदी किए हुए हैं, शराब भी बिक रहा है और जो राजस्व आता है का नुकसान है। तत्काल, मैंने तो पिछले दो तीन दिन से मैंने कहा कि तत्काल इसको वापस करिए, नहीं तो आगे आपको जवाब देना पड़ेगा और गंभीरता से जवाब देना पड़ेगा कि आखिर बिहार में लाखों करोड़ का नुकसान हुआ, वो कौन इसके लिए जिम्मेवार है?
आप एक आखिरी सवाल, आप कह रहे हैं कि JDU का खा, खात्मा हो रहा है, JDU का भविष्य अब नहीं है, लेकिन वो तो विलय की चर्चा हो रही है। आपको लगता है कि JDU RJD का विलय होगा?
तो वो तो वही गया ना भाई। जब आप महागठबंधन में नेता इनको बता रहे हैं तो स्वाभाविक है JDU RJD मिल गया, एक पार्टी हो जाएगी, उसका नेता हो गया।
तो JDU तो समाप्त।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो JDU का अब कोई भविष्य नहीं है, JDU समाप्त हो रही है और ये जो Nitish Kumar का ऐलान है ये बिहार के लिए अच्छी खबर नहीं है, ये कहना है RCP Singh का। कैमरामैन निखिल रस्तोगी के साथ प्रशांत, ABP news, दिल्ली।